महिला सिपाही के चक्कर में थाने में चली गोलियाँ। दोनों इंस्पेक्टर समेत पाँच सस्पेंड। बहेड़ी थाने में तैनात एक महिला सिपाही को लेकर सोमवार रात को सिपाहियों के बीच में काफी झड़प हुई। गाली गलौज के साथ मारपीट और फायरिंग तक कर दी गई। इससे बहेड़ी थाने में हड़कंप मच गया। थाना बहेड़ी में एक महिला सिपाही के चक्कर में कई दिनों की तनातनी के बाद सोमवार रात दो सिपाहियों के बीच गोली चल गई। दोनों सिपाहियों के अलावा एसएसपी ने इस घटना को छिपाने और कोई कार्यवाही न करने पर थाने में तैनात दोनों इंस्पेक्टर समेत पाँच पुलिसकर्मियों को सस्पेंड कर दिया। सीओ को घटना की जाँच का आदेश दिया गया है। पुलिस अफसरों के मुताबिक थाना बहेड़ी में बतौर मुंशी तैनात सिपाही मोनू पांडे के महिला सिपाही से काफी दिनों से नजदीकी संबंध थे। कुछ समय से थाने में ही तैनात सिपाही योगेश चाहल भी महिला सिपाही के पीछे पड़ गया था। दोनों के बीच कई दिनों से तनातनी चल रही थी। चार दिन पहले ही मोनू और योगेश के बीच महिला सिपाही के घर के बाहर ही मारपीट तक हो गई थी। यह घटना इंस्पेक्टर बहेड़ी सत्येंद्र भड़ाना की जानकारी में भी आ गई, लेकिन उन्होंने इसे रफा दफा कर दिया। सोमवार रात मोनू और योगेश के बीच थाने में ही झड़प हो गई। बात इतनी बढ़ गई कि सिपाही मोनू ने दरोगा की ड्यूटी के बाद जमा की गई सरकारी रिवॉल्वर से एक एक कर दो गोलियाँ चला दी। गोली किसी को लगी तो नहीं, लेकिन इस घटना से थाने में हड़कंप जरूर मच गया। स्टाफ ने आनन फानन में थाने का गेट बंद कर सिपाही मोनू और योगेश को समझाकर अलग किया। इंस्पेक्टर सत्येंद्र भड़ाना इस दौरान थाने में ही मौजूद थे, लेकिन उन्होंने न सिपाहियों पर कोई कार्रवाई की, न उच्च अधिकारियों को घटना की सूचना दी। रात में ही किसी और जरिए से एसएसपी सत्यार्थ अनिरुद्ध पंकज को घटना की जानकारी मिली तो उन्होंने एसपी क्राइम मुकेश प्रताप सिंह को थाना बहेड़ी भेजा। एसपी क्राइम ने थाना पहुंचकर रात दो बजे तक पुलिसकर्मियों से पूछताछ की और फिर पूरा वाकया एसएसपी को बताया। इसके बाद एसएसपी ने सिपाही मोनू पांडे, योगेश चाहल और मनोज के साथ इंस्पेक्टर सत्येंद्र भड़ाना और इंस्पेक्टर क्राइम अनिल कुमार को सस्पेंड कर दिया। थाने में गोली चलने के बाद पहले मुंशी मोनू पांडे को ही सस्पेंड किया गया। योगेश, जिसकी वजह से यह घटना होने की नौबत आई, उसे लाइन हाजिर किया गया। इस बीच एसएसपी लगातार अपडेट लेते रहे। पूरा मामला पता चलने के बाद उन्होंने सुबह योगेश को भी सस्पेंड कर दिया। इसके साथ इंस्पेक्टर सत्येंद्र भड़ाना, इंस्पेक्टर क्राइम अनिल कुमार और सिपाही मनोज को भी सस्पेंड कर दिया गया। इससे पहले योगेश की सरपरस्ती करने वाले अफसर उसे बचाने की पूरी कोशिश करते रहे। पूरा मामला जानकारी में आने के बाद वह भी एसएसपी के कोप का शिकार हो गए। महिला सिपाही थाने के पास ही एक मोहल्ले में एक चाय वाले की गली में रहती हैं। उसी के पास एक पॉइंट पर उसकी ड्यूटी लगी है। मुंशी मोनू अक्सर उसके घर आता जाता था। चार दिन पहले जब वह महिला सिपाही के घर बैठा हुआ था तो सिपाही योगेश और मनोज भी वहां जा पहुंचे और मोनू और महिला सिपाही का वीडियो बना लिया। इसी बात पर महिला सिपाही के घर के बाहर मोनू और योगेश में जमकर मारपीट हुई। महिला सिपाही को मनोज चुपचाप बाइक से थाने लेकर चला गया था। इसके बाद मोनू और योगेश में तनातनी बढ़ गई। सोमवार रात दोनों के बीच थाने में ही गाली गलौज हुई, जिसके बाद मोनू ने गोलियां चला दी। जिस रिवॉल्वर से उसने गोलियां चलाई वह एक दरोगा की थी, जो कुछ ही देर पहले ड्यूटी के बाद जमा करके गया था। दरोगा की रिवॉल्वर मुंशी के पास कैसे आ गई, इसकी भी जांच की जा रही है। मारपीट की घटना इंस्पेक्टर सत्येंद्र बढ़ाना की जानकारी में आई, तब भी उन्होंने योगेश का ही बचाव किया। बताया जाता है कि योगेश को उन्होंने समझाया भी था कि मोनू और महिला सिपाही के बीच वह दखलंदाजी न करें, लेकिन इसके बावजूद योगेश ने महिला सिपाही का पीछा नहीं छोड़ा। महिला सिपाही योगेश के खिलाफ इंस्पेक्टर से बुरी नजर रखने और छेड़खानी करने की भी शिकायत कर चुकी थी, लेकिन इंस्पेक्टर ने उसे ही शांत रहने की हिदायत देकर बात खत्म कर दी। गोली चलने का मामला, जब दोनों सिपाहियों में झड़प के बाद गोली चली तो स्टाफ ने आनन फानन में थाने का गेट बंद करा दिया। काफी देर तक किसी को थाने के अंदर नहीं आने दिया गया। इस बीच स्टाफ सिपाहियों को समझाने और अलग-अलग करने की कोशिश करता रहा, तो ऐसे थाने में एक महिला सिपाही के पीछे चल गईं गोलियां। इन गोलियों पर आपका क्या कहना है हमें कमेंट करके जरूर बताइएगा और ऐसे ही रोचक खबरों के लिए जुड़े रहिए हमारे साथ। चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल को ऑन कर लीजिए और अगर आप ये वीडियो फेसबुक पर देख रहे हैं तो हमारे पेज को फॉलो जरूर कीजिएगा।